तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे Chrome OS अपने वर्चुल मशीन वर्चुल बॉक्स में इंस्टॉल करोगे विट प्ले स्टोर तो इसको करने के लिए सबसे पहले आपको FIDEOS.IO की वेबसाइट पर जाना है और यह जो एरो देख रहा है डाउन वाला इस पर क्लिक करना है तो आप यहां पर आज होगे यहां पर आपको तीन ओप्शन देखने को मिलेंगे FIDEOS for PC, FIDEOS for VMware तो आपको simply VMware वाले पर क्लिक करना है और यहां पर तीन आपको लिंक देखने को मिल जाएंगी आप अपने हिसाब से किसी भी लिंक पर क्लिक करके उसे डाउनलोड कर सकते हो मैं सजेच करूंगा कि आप आई क्लाउड वाली पर क्लिक करो इस पर आपको अच्छी डाउनलोड स्पीड देखने को मिल जाएगी देन उसके बाद हमें चाहिए होगा एक virtual machine आ तो फाइडवेस की VMware की फाइल मैंने डाउनलोड कर लिया और इसका साइज है 2.10 GB और आपको भी ऐसी डाउनलोड कर लेना है उसके बाद अपना virtual box या VMware को open कर लेना है तेन उसके बाद आपको जाना है simply file में और यहाँ पर क्लिक करना है open पर और जो आपने डाउनलोड करके रखी है fileOS की VMware की file उस पर जाना है आपको और उस file को select करके open पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपसे क्या नाम देना चाहते है आप इसका तो आप दे दो chrome OS file जो भी आप देना चाहते है उसके बाद आपको नीचे साइड storage path select करना है जहां पर जो आप import करोगे वह file save हो त इसने दूसरी location पर तो गाइस मैंने location select कर लिए है storage path की देन उसके बाद मैं करूंगा import पर click तो import होने में थोड़ा समय लग सकता है डिपेंड करता है आपके PC के hardware पर तो guys import होने के बाद आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा और अगर आप VMware पर हो तो आपको simply यहा install कियो virtual box में ऐसा नहीं करना है देन उसके बाद आपको power on this virtual machine पर click करके इसे on कर देना है आपको wait करना है आपको कुछ select करने की जरूवत नहीं है यह अपने आप start हो जाएगा तो गाइज उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी language चूज कर लेनी है मुझे मैच सेलेट कर लूँगा English India देन उसके बाद यहाँ पर मैं ok पर click कर दूँगा get started पर click करूँगा तो आप देखो कि मेरा internet connected है उसके बाद आपको next पर click कर देना है उसके बाद आपको accept and continue पर click कर बना है उसके बाद आपसे अकाउंट बनानी क्लिक कहेगा तो आपको account नहीं बनाना है simple नीचे आपको use local account पर click करना है और use local account पर click करना है उसके बाद आपको यहाँ पर username डालना है ध्यान रखना है आपको नाम के बीच में space नहीं रखना है वरना work नहीं करेगा तो मैं अपना नाम दे दूँगा simple technical और नाम के बीच में आपको कोई भी space नहीं रखना है और password में आपको password डाल देना है जो भी आप रखना चाहते हो और next पर click कर देना है यहाँ पर अगर इंप्रूमेंट experience इंप्रूमेंट प्रोग्राम में जोईन होना है तो on रख दे आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी ठीक है इसको हम कर देंगे cut तो इसमें आपको अभी किसी और चीज़ पर click नहीं करना है जैसा मैं कर रहा हूं सेम वैसे आपको follow करना है simple आपको launcher पर click करना है और यहाँ पर android लिखा है इस पर click करना है और agree पर check करना है और launch कर द आपको store पर जाना है देन आपका store लोड होने में थोड़ा समय लगा सकता है पहली बार लोड हो रहा है तो थोड़ा समय लगा सकता है जब store लोड हो जाएगा तो simply आपको made by FIDOS पर click करना है और यहाँ पर configure open gaps पर click करना है configure open gaps पर click करने के बाद इसे add कर लेना है अपने chrome में तो add app पर click करके इसे install कर लेना है तो आप देखोगा यहाँ पर अभी installing शुरू हो जाएगी अभी download कर रहा है और installing भी शुरू हो जाएगी जब आपका successful install हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से लिख कर आएगा तो आपको browser फिर से खुल जाएगा तो आपको browser को cut कर देना है त इसके बाद यहां से भी पूरा cut कर देना है तो यहां पर आपको launcher पर जब क्लिक करोगे तो यहां पर configure open जो आपने add किए वो दिखेगी simply इस पर click करना है आपको agree पर click करना है और next पर click करना है नेक्स्ट पर click करने के बाद एग लगाएगा simply install पर select करना है और next पर click करना है और इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है, और ओके पर क्लिक कर देना है, तो आप देखो कि इंस्टॉलिंग शूरू हो जाएगी, प्रिपेरिंग कर रहा है, डॉनलोडिंग करेगा फाइल्स की नेट की जरुवत पड़ेगा, उसके बाद इंस्टॉल भी कर देंगा, आपको रिबूट ना रू तो सिंपलिए आपको रिबूट ना उपे क्लिक करके इसे रिस्टार्ट कर देना है तो मेरा प्लेस्टोर आ गया है तो इसमें कीबोर्ड भी वर्क कर रहा है तो यह चेकिंग इंफो कर रहा है अपनी इमेल डालके लॉग इन कर सकते हो लेकिन आपको बता दूँ कि अगर आपको रेजुशन चेंज करना है तो कैसे करोगे लॉंचर पर क्लिक करना है तेन उसके बाद य पको टाइब करना हैं डिस्पेडिस्प्टे में आपको डिस्प्ले साइज पर क्लिक करना और अपने डेक्स्टॉप के मौनितर के रीजूशन के साब सभी यहां पर रेजॉलूशन select कर लेना है then उसके बाद confirm पर क्लिक कर देना है तो यह full पर आ जाएगा तो इसको full पर करने के लिए मैं simply यहाँ पर फुल स्क्रीन वाला है तो इस पर क्लिक करूंगा तो यह full स्क्रीन पर आ जाएगा तो इस तरीके से आप अपने Chrome या उसको virtual machine या virtual box में यूज कर सकते हो with play store सब कुछ मैंने step आपको बता दिया कैसे क्या करना है तो इस तरीकेस आप कर सकते हो तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कर दिजिएगा शेयर कर दिजिएगा कमेंट कर दिजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार है तो में चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए क्योंकि मैं ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं तो आज की वीडियो में बसेत नहीं अगली बात पर मिलते हैं नई वीडियो के साथ एक नए टॉपिक के साथ जब तक के लिए टिक क्यार बाई बाई जय हिं क्या सकतर हम नए वीडियो में। लाईध।